नमस्कार दोस्तों, आईपीएल 2021 का आज चौथा मुकाबला राजस्थान रॉयल्स और पंजाब किंग्स के बीच खेला जाना है। ये मुकाबला खेला जाएगा मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में और इस मुकाबले के लिए दोनों टीमों के कप्तान यानी कि KL Rahul और संजू सैमसन ने अपनी प्लेइंग 11 घोषित कर दी है। तो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि दोनों टीमों की तरफ से कौन-कौन से खिलाड़ी प्लेइंग 11 का हिस्सा रहने वाले हैं। इसके अलावा हम आपको पिच रिपोर्ट भी बताएंगे और इस मुकाबले से जुड़ी हुई तमाम जानकारी देंगे। तो दोस्तों देखते रहें वीडियो को पूरा आखिर तक और साथ ही आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें और साथ ही साथ इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर दें। तो दोस्तों आईपीएल 2021 में दोनों टीमों का ये पहला मुकाबला है और दोनों टीमें चाहेगी कि एक शानदार व धमाकेदार आगाज हो, लेकिन इन दोनों टीमों के बीच मुकाबला काफ़ी रोमांचक होता है। पिछले साल जब दोनों टीमें आमने सामने हुई थी तो काफ़ी हाई स्कोरिंग मुकाबले देखने को मिले थे, लेकिन इस बार भी कुछ ऐसी उम्मीद होगी क्योंकि ये मुकाबला भी होने वाला है वानखेड़े स्टेडियम में। वैसे दोनों टीमों में कई बड़े बदलाव हुए हैं। एक तरफ जहां संजू सैमसन को कप्तानी सौंपी गई है तो वहीं पर पंजाब किंग्स ने अपना पूरा नाम ही बदल लिया है, क्योंकि पिछले साल तक जो किंग्स इलेवन पंजाब हुआ करती थी वो इस बार पंजाब किंग्स के रूप में एक नए अवतार के साथ मैदान पर उतरने वाली है आईपीएल 2021 में। तो दोस्तों हम बात करें दोनों टीमों के खिलाड़ियों की तो इस बार इन टीमों में जान जरूर है क्योंकि यहाँ पर दमदार खिलाड़ियों से सजी हुई ये टीमें हैं। राजस्थान रॉयल्स के पास बेन स्टोक्स मौजूद है तो साथ ही साथ Jos Buttler, Sanju Samson, Riyan Parag और राहुल तेवटिया जैसे बल्लेबाज हैं। इसके अलावा इनके पास लियाम लिविंगस्टोन भी मौजूद है, यानी कि बल्लेबाजी में इस टीम के पास अच्छी खासी ताकत मौजूद है जो कि इसी के दम पर ये मुकाबले जीत सकती है। लेकिन उम्मीद करते हैं कि कोई एक बल्लेबाज इस टीम के लिए लगातार बेहतरीन परफॉर्मेंस करता हुआ रहे, क्योंकि पिछले साल भी ये टीम कुछ ऐसी ही लग रही थी कि काफ़ी मजबूत है, लेकिन हुआ कुछ ऐसा नहीं और बाद में ये टीम के बल्लेबाज उतने अच्छी तरीके से रन नहीं बना पाए। और एक बार फिर हम यहाँ पर उम्मीद करेंगे कि इनके बल्लेबाज इस बार अच्छा परफॉर्मेंस करें और संजू सैमसन जो कि पहली बार कप्तानी करते हुए नजर आ रहे हैं वो अपनी कप्तानी में एक नया इतिहास रचे। जिस तरह से RisabhPant ने शानदार कप्तानी करके पहला मुकाबला जीता, उसी प्रकार का आगाज इनका भी हो। वहीं पर हम बात करें KL Rahul की कप्तानी वाली पंजाब की तो राहुल के पास भी बेहतरीन मौका है, क्योंकि पिछले साल KL Rahul की कप्तानी में इस टीम ने कुछ खास नहीं किया था। KL Rahul ने भले ही अपने बल्ले से जमकर रन बनाए थे, लेकिन इस बार उम्मीद करते हैं कि इनके बल्ले के साथ साथ यहां पर टीम की भी बेहतरीन परफॉर्मेंस करेगी। इस टीम के पास KL Rahul के अलावा Mayank Agarwal, Chris Gayle, Nicholas Pooran, David Malan जैसे शानदार खिलाड़ी मौजूद है। इसके अलावा गेंदबाजी में भी इस टीम के पास कई अच्छे ऑप्शन हैं जो यहाँ पर टीम को मजबूत बनाते हैं। हम बात करें जे रिचर्डसन, रायली मेड्रिड और मोहम्मद शमी जैसे कई शानदार दिग्गज खिलाड़ी मौजूद हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम जानते हैं दोनों टीमों की प्लेइंग 11 की आखिरकार कौन-कौन से खिलाड़ियों के साथ दोनों टीमें मैदान पर उतर रही है इस पहले ही मुकाबले में।
तो दोस्तों, पंजाब किंग्स की तरफ से इस मुकाबले में ओपनिंग करने वाले हैं KL Rahul और मयंक अग्रवाल। दोनों खिलाड़ियों ने पिछले साल भी काफ़ी शानदार शुरुआत दी थी, लेकिन इसके बाद मयंक अग्रवाल चोटिल हो गए थे। लेकिन इस बार उम्मीद है कि एक बार फिर वो शानदार परफॉर्मेंस करेंगे। पिछले साल राजस्थान रॉयल्स के खिलाफ भी शानदार शतक जमाया था मयंक अग्रवाल ने और राजस्थान के सामने विशाल स्कोर खड़ा किया था। लेकिन इस बार भी फिर उसी प्रकार के परफॉर्मेंस की उम्मीद होगी KL Rahul और मयंक अग्रवाल से। तो वहीं पर नंबर तीन पर टीम में बदलाव देखने को मिल सकता है। हालाँकि क्रिस गेल इस पूरी तरह से फिट है इस मुकाबले के लिए, लेकिन अगर क्रिस गेल की जगह पर डेविड मिलन को भी मौका मिल सकता है। वैसे तो दोनों टी ट्वेंटी के शानदार प्लेयर है तो लेकिन यहाँ पर हमें शायद पहले मुकाबले में खेलते हुए दिखेंगे क्रिस गेल, जिनका परफॉर्मेंस पिछले साल नंबर तीन पर काफ़ी शानदार रहा था। हालाँकि वो सबसे ज़्यादा उम्र में शतक लगाने के मामले में एक रन से चूक गए थे, लेकिन उम्मीद करते हैं इस बार वो शानदार परफॉर्मेंस करेंगे। तो वहीं पर इसके बाद नंबर चार पर प्रभसिमरन सिंह उतरेंगे तो नंबर पाँच पर उतरेंगे निकोलस पूरन। निकोलस पूरन काफ़ी आक्रामक बल्लेबाजी करने वाले हैं। तो नंबर छः पर शाहरुख खान को मौका मिलेगा। शाहरुख खान एक बेहतरीन प्लेयर है जिनको इस बार इस टीम ने शामिल किया है और उम्मीद है कि वो अच्छा प्रदर्शन करेंगे। तो वहीं पर नंबर सात पर दीपक हुड्डा उतरने वाले हैं तो नंबर आठ पर उतरेंगे जय रिचर्डसन। नंबर नौ पर रायली मेरेडिथ उतरेंगे तो नंबर दस पर मोहम्मद शमी उतरने वाले हैं। वहीं पर नंबर ग्यारह पर रवि बिश्नोई उतरेंगे। इस टीम की स्पिन गेंदबाजी की कमान रवि बिश्नोई और दीपक हुड्डा के हाथ में होगी तो वहीं पर तेज गेंदबाजी में जय रिचर्डसन, रायली मेरेडिथ और मोहम्मद शमी टीम की कमान संभालने वाले हैं। यानी कि फिलहाल काफ़ी मजबूत लग रही है पंजाब किंग्स की ये टीम। वहीं अब राजस्थान रॉयल्स की बात करें तो आज के इस मुकाबले में राजस्थान रॉयल्स की तरफ से ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे जोस बटलर और बेन स्टोक्स। दोनों खिलाड़ी काफ़ी आक्रामक बल्लेबाज हैं और इनका बल्ला चला तो आज यहां पर राजस्थान रॉयल्स की बल्ले बल्ले होने वाली है। वहीं पर इस टीम की तरफ से नंबर तीन पर उतरने वाले हैं कप्तान संजू सैमसन, जो कि काफ़ी आक्रामक बल्लेबाज के तौर पर भी जाने जाते हैं। तो वहीं पर नंबर चार पर टीम की तरफ से रियान पराग उतरने वाले हैं। रियान पराग भी काफ़ी शानदार बल्लेबाजी करते आ रहे हैं पिछले कुछ समय से राजस्थान रॉयल्स के लिए। तो वहीं पर नंबर पाँच पर लियाम लिविंगस्टोन उतरने वाले हैं तो नंबर छः पर उतरेंगे राहुल तेवटिया। इसके बाद नंबर सात पर शिवम दुबे हमें खेलते हुए नजर आएंगे तो नंबर आठ पर क्रिस मॉरिस खेलते हुए दिखेंगे। नंबर नौ पर श्रेयस गोपाल दिखने वाले हैं तो नंबर दस पर जयदेव उनादकट दिखेंगे। वहीं पर नंबर ग्यारह पर कार्तिक त्यागी उतरने वाले हैं। यानी कि फिलहाल राजस्थान रॉयल्स की टीम भी काफ़ी मजबूत लग रही है और ये यहाँ पर कड़ी टक्कर देने वाली है आज के मुकाबले में पंजाब किंग्स को। वहीं पर दोस्तों पिच रिपोर्ट की बात करें तो ये पिच यहाँ पर बल्लेबाजों के लिए काफ़ी मददगार है। यहाँ पर टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला चुनना आसान होगा क्योंकि रन चेस बड़ी आसानी से होता है मुंबई के इस मैदान पर। तो दोस्तों दोनों टीमों की प्लेइंग 11 देखने के बाद आपको कौन सी टीम मजबूत लग रही है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।